आपका फिर से स्वागत है। आज हम Modifying Tools पार्ट थ्री में array, offset, scale and explode command सीखेंगे। Array commands creates pattern of existing objects that you select. आप कहें तो वो कॉपी बनाता है, लेकिन एक नहीं बना रहा है, उससे भी ज़्यादा, लेकिन एक सिस्टमेटिक वे में वो बनाता है। तो एरे के तीन टाइप है, रेक्टेंगल, पोलर एंड पाथ। ये क्यों है कि जिस तरह से Array command ऑब्जेक्ट की कॉपी बनाता है जिस पैटर्न में, उस पैटर्न के हिसाब से नाम दिए गए हैं। तो पहला वाला क्या है, रेक्टेंगल एरे। अब यहाँ पे ध्यान दीजिए कि अपने पास एक क्या है, टेबल है और छः चेयर्स हैं और वैसी छः और बनानी है, तो आप कॉपी कमांड से भी कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे क्या इम्पोर्टेंट है कि दो टेबल के बीच का डिस्टेंस और दो रो के बीच का डिस्टेंस इंपॉर्टेंट है। सो, इस तरह से अगर आपको मेंटेन करना है तो आपको Array command इस्तेमाल करना पड़ेगा। दूसरी चीज़ Array command की ये भी है कि आप ऑब्जेक्ट को चेंज भी कर सकते हैं, जिसकी वजह से जहां भी वो सारे ऑब्जेक्ट इस्तेमाल किए वो अपने आप अपडेट हो जाएंगे। तो ये एरे का एडवांटेज है। आइए अब सीखते हैं रेक्टेंगल एरे। तो पहला जो टाइप है रेक्टेंगल। जब भी आप Array command लेंगे कीबोर्ड शॉर्टकट से, लेट से ए आर एंटर, तो आपको पूछेगा सिलेक्ट द ऑब्जेक्ट. उसके बाद पूछेगा भाई कौन सा एरे आप करना चाहते हैं, रेक्टेंगल यहाँ पे जितने दिए गए पूछेगा रेक्टेंगल चाहिए पोलर के पाथ। तो आप मान लीजिए रेक्टेंगल सिलेक्ट करते हैं। जैसे ही सिलेक्ट करेंगे तो ये एरे क्रिएशन टैब ओपन हो जाएगा AutoCAD में। यहाँ पे पहले में आपको पता चल जाएगा कि कौन सा एरे बना रहे हैं आप। तो यहाँ पे लिखा है रेक्टेंगल। रेक्टेंगल का मतलब होता है ऑब्जेक्ट की कॉपी बनाना एक्स डायरेक्शन में एंड वाई डायरेक्शन में, यानी कि कॉलम और रो में ऑब्जेक्ट को प्लेस करना है। यहाँ पे देखिए कितनी सारी कॉलम दी गई है, फोर। दो कॉलम के बीच का कितना डिस्टेंस है, थर्टी। और ये जो थर्ड ऑप्शन है वो बता रहा है कि पहले कॉलम से लास्ट कॉलम तक का कितना टोटल डिस्टेंस है। उसी तरह रो के लिए भी ऑप्शंस दिए गए कि कितनी आप रो बनाना चाहते हैं, दो रो के बीच में डिस्टेंस कितना रखना चाहते हैं, या फिर टोटल डिस्टेंस कितना रखना चाहते हैं। थर्ड जो ऑप्शंस अपना रहता है लेवल, वो बेसिकली टू डी एनवायरनमेंट को छोड़कर थ्री डी, जैसे कि अपने मल्टी स्टोरी बिल्डिंग होती है, एक floor, ground floor, second floor, third floor ऐसा होता है, तो कितने फ्लोर और लेवल आप बनाना चाहते हैं पैटर्न का, तो यहाँ से आप कंट्रोल कर सकते हैं।
थर्ड जो ऑप्शन अपना है एसोसिएटिव, that means what कि जितने भी हम एरे एरे में ऑब्जेक्ट बनाएंगे वो एक दूसरे के साथ कनेक्टेड रहे। जैसे यहाँ पे आपको दिख रहा है कि पूरे के पूरे सिलेक्टेड है। सो, इसकी वजह से जो भी आप चेंज करेंगे तो that will propagate very easily. अगर आप ये ऑफ कर देंगे तो ये सारे जितने चेयर्स है, टेबल्स हैं जो पहले एक दूसरे से कनेक्टेड रहते थे, अब वो अलग ऑब्जेक्ट हो जाएंगे। So by default it is always on. और ये ऑप्शन जो है बेस पॉइंट, मैं बताऊंगा क्या मतलब है। तो ये जो ऑप्शन है इसको बोलते हैं बेस पॉइंट। तो आप यहाँ से डिस्टेंस काउंट करना चाहते हैं या फिर ये क्वाड्रेंट पॉइंट से या फिर ये पॉइंट से या ये पॉइंट पे, तो आप इस बेस पॉइंट ऑप्शन से डिफाइन कर सकते हैं। सो रेक्टेंगल एरे में आपको कॉलम, नंबर ऑफ कॉलम और नंबर ऑफ रो देनी होती है, और उसमें भी आप चाहे तो distance between two columns and row दे सकते या फिर ओवरऑल डिस्टेंस भी दे सकते। आप दोनों एक साथ में नहीं दे सकते। अगर आप ये देंगे तो ये अपने आप चेंज हो जाएगा, अगर आप ये देंगे तो ये अपने आप चेंज हो जाएगा। It's a common sense. So rectangle array specify the number of rows and columns. You can control the distance between rows and columns. You can control overall distance between the rows and columns, जो मैंने अभी समझाया है। अब जब भी आप एरे को देखेंगे, बनाएंगे क्रिएशन टैब में, तो इस तरह से आपको ग्रिप्स देखने को मिलेंगी, राइट। तो अगर आप इसको क्लिक करेंगे और ड्रैग करेंगे इस वाली को, तो आप डिस्टेंस चेंज कर रहे हैं दो कॉलम के बीच का, ठीक है। अगर आप इसको इस्तेमाल करके खींचेंगे तो आप ओवरऑल डिस्टेंस, टोटल डिस्टेंस जो मैंने अभी बताया था कॉलम के बीच का आप चेंज कर रहे हैं। उसी तरह आप इस, इस ग्रिप को खींचेंगे तो that means you are changing the distance between two rows. अगर आप इसको खींचेंगे वर्टिकली, you are changing और अप्लाइंग दी ओवरऑल डिस्टेंस, ठीक है। अगर आप इसको पकड़ के इस तरह से खींचेंगे तो एक साथ में रो और कॉलम बढ़ेगी, उसके नंबर इंक्रीज होंगे। सो ग्रिप एडिटिंग से भी ये सारे ऑप्शंस आप कंट्रोल कर सकते हैं। Now associative array can be easily edited clicking on it existing associative array and then use the grip to change the array parameter, जो अभी मैंने बताया था। अब पोलर एरे में क्या डिफरेंस है, तो यहाँ पे देखिए कि पोलर में हमारे पास एक सेंटर होगा और उसके आजू बाजू हमारे ऑब्जेक्ट की पैटर्न बनेगी और इसको बोलते हैं पोलर एरे। उसको सर्कुलर पैटर्न भी बोलते हैं। So it generate circular pattern of one object और सेट ऑफ ऑब्जेक्ट्स। तो यहाँ फिगर से आपको मालूम पड़ जाएगा कि अपने पास ये छोटा वाला चार चार वाला टेबल है और उसके हमने मल्टीपल कॉपीज बनाई है, ठीक है, but about the some center और reference point. So it required specific center about which circular pattern to be created and also the number of item and angle. यहाँ पे देखिए कि रेक्टेंगल एरे और पोलर एरे में डिफरेंस क्या होता है? तो सर्कुलर पैटर्न में हमें कितने नंबर्स देने हैं, कितने आप बनाना चाहते हैं आइटम्स, उसके नंबर देने होते हैं। उसके बाद अगर आप दो आइटम के बीच में एंगल कंट्रोल करना चाहते हैं तो यहाँ पे एंटर कीजिए। और तीसरा जो फिल एंगल है, फिल एंगल का क्या मतलब है कि आप यहाँ से शुरू कर रहे हैं, जैसे यहाँ पे है, यहाँ से आपने शुरू किया तो 360 डिग्री पर आप क्या कर रहे हैं, पूरा का पूरा पैटर्न कर रहे हैं। अगर आप यहाँ पे 180 करेंगे तो यानी कि ये सारे के सारे छः आइटम 180 डिग्री यहाँ पे मैं ड्रॉ करके दिखा, एक चेयर, दूसरी चेयर, तीसरी चेयर ऑफिस के साथ यहाँ पे आएगी, ऊपर नहीं जाएगी। सो 180 डिग्री इस तरह से, मतलब 180 डिग्री में पूरी पैटर्न सेट हो जाएगी। दूसरा ऑप्शन यहाँ पे देखिए, सर्कुलर पैटर्न में रो दिया गया है। यहाँ पे अभी जो मैं बता रहा हूँ फिगर में एक ही रो है, अगर दूसरी आपको बाहर बनानी है तो बना सकते हैं, तीसरी भी बना सकते हैं। So you can say circle will get increase, number of circle will be increase and hence the pattern. तो यहाँ वो रो से कंट्रोल होता है। और लेवल तो मैंने अभी बताया कि भाई थ्री डायमेंशन में मल्टी स्टोरी बिल्डिंग की तरह आपको लेवल इंक्रीज करने हैं वन और टू और थ्री, तो उसके बीच का डिस्टेंस और टोटल डिस्टेंस और नंबर ऑफ लेवल भी यहाँ से आप क्या कर सकते हैं, कंट्रोल कर सकते हैं। एसोसिएटिव हमने बताया, बेस पॉइंट बताया, लेकिन यहाँ पे दो चीज़ें नई है, एक है रोटेट आइटम्स और दूसरी क्या है, डायरेक्शंस। रोटेट आइटम क्या मतलब, क्या मतलब, यहाँ पे ध्यान से देखिए कि अपना ये ओरिजिनल ऑब्जेक्ट है जिसको हम पैटर्न कर रहे हैं, लेकिन जैसे ही पैटर्न करेंगे तो उसका ओरिएंटेशन चेंज हो रहा है with respect to the centre point. ऐसा नहीं है कि टेबल इसी दिशा में है। अगर मैं रोटेट आइटम ऑफ कर दूंगा तो सारे के सारे जो पैटर्न बनने वाले हैं सर्कुलर, तो टेबल ऐसे ही रहेंगे जैसे ये ओरिजिनल है। बट अगर रोटेट आइटम ऑन है तो वो पैटर्न की दिशा में रोटेट होते जाएंगे। आप देख सकते हैं कि मैं क्या कहना चाहता हूँ। दूसरा ऑप्शन है डायरेक्शन। आप एंटी क्लॉकवाइज या फिर क्लॉकवाइज पैटर्न बना सकते हैं, तो ये डायरेक्शन से कंट्रोल होगा। So here fill angle allows to pattern to be placed by defined angle. By default is thirty six, uh, 360 degree, right? आप चाहे तो 45 डिग्री में पैटर्न रख सकते हैं, आप चाहे तो दूसरा कोई कस्टम एंगल भी ऐड कर सकते हैं। मैंने अभी बताया कि रोटेट आइटम का क्या मतलब है। So when rotate item is on, it allow object to orient along with the pattern. When kept off, it maintain the default orientation. तो आप यहाँ पे देखिए ऑन है तो ये ए से बताया वो ऑब्जेक्ट क्या कर रहा है, रोटेट हो रहा है, उसका ओरिएंटेशन चेंज हो रहा है, ये वो मतलब वो रोटेट हो रहा है, ठीक है। अगर मैं उसको ऑफ कर देता हूँ तो क्या होगा, वैसा ही रहेगा जैसा ये ओरिजिनल ऑब्जेक्ट है, तो वो रोटेट नहीं होगा। अगर आपको इस तरह से पैटर्न चाहिए तो आप कर सकते हैं, अगर इस तरह से चाहिए तो आप उसको ऑन रखें।
Now edit source options, जब भी आप एरे को एडिट करेंगे, यहाँ पे देखिए वो एडिट ऑप्शंस नहीं दिखा रहा है। क्यों? कि अपने पास अभी ये एरे क्रिएशन टैब है। एरे करने के बाद अगर आप उसको एडिट करने जाएंगे तभी यहाँ पे एडिट ऑप्शंस आता है, लेकिन अपने पास अभी ये एरे क्रिएशन का विंडो है। तो उस समय वहाँ पे एडिशनल ऑप्शंस भी होता है कि एडिट सोर्स। यहाँ पे मानिए कि अपने पास क्या है, रेक्टेंगल है, तो आप उसको कॉर्नर से फिलेट करना चाहते हैं। So using edit source option you can edit the source itself. जैसे ही आप इसको एडिट करेंगे कि बाकी के जो एरे किए हुए कंपोनेंट है, जो ऑब्जेक्ट है, वो अपने आप अपडेट हो जाएंगे। So it allow to edit the object and save the changes to reflect in pattern. And replace option भी आएगा अगर आप एरे को एडिट करेंगे, वहां पे आप चाहते हैं कि इस ऑब्जेक्ट को चेंज करना है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे देखिए तो मैंने क्या कर दिया, स्क्वायर रिप्लेस कर दिया, तो एक दो तीन ही जगह की, अगर मैं चाहता तो यहाँ पे भी कर सकता हूँ। तो AutoCAD allow us to replace an object in array upon editing array only. अब देखिए बात करते हैं पाथ एरे की। यहाँ पे आप देखिए कि कौन सा ऑप्शन है कि एक कर्व स्प्लाइन जैसा कर्व है, वहां पे उसके ऊपर आप पैटर्न बनाना चाहते हैं, राइट, तो तब आपको ये पाथ एरे इस्तेमाल करना है। तो पहला ऑप्शन आप देखिए आइटम, तो कितनी सारे आइटम आप रखना चाहते हैं। देखिए उसके बाद बिटवीन डिस्टेंस जो है आइटम के बीच वो यहाँ पे है और टोटल भी है, तो इसको हम कंट्रोल कर सकते हैं मेजर एंड डिवाइड ऑप्शन से, ठीक है। आप यहाँ पे देखिए क्या कर रहे हैं, पहला ऑप्शन क्या है, स्क्वायर मेरा पे है, तो मैंने पैटर्न जरूर किया है, लेकिन यहाँ पे मैंने डिवाइड आइटम्स ऑप्शन सिलेक्ट किया हुआ है। That means जो एंटायर पाथ है उसके ऊपर पैटर्न जो है, यहाँ पे मान लीजिए पाँच है, तो मैंने पांच स्क्वायर बनाना चाहता हूँ, तो पांच स्क्वायर बन तो गए, लेकिन दोनों के बीच में सारे के सारे जो है वो इक्वली स्पेस है। ये तभी पॉसिबल है कि अगर आपने यहाँ पे डिवाइड ऑप्शन लिया है। यहाँ पे ड्रॉप डाउन में से अगर आप मेजर लेंगे तो क्या होगा, आपको डिस्टेंस यहाँ पे डिफाइन करना पड़ेगा, उस डिस्टेंस को यहाँ से लेके पैटर्न बनाता जाएगा AutoCAD, और लास्ट में हो सकता है कि कोई लाइन और डिस्टेंस छूट जाए। So path array creates pattern of existing object around a defined path. So path can be line, polyline, spline, arc, circle and ellipse. So after selection of object, user required to select the path. बहुत सिंपल है, हम प्रैक्टिकल में देखेंगे। Then you have to enter the number of item. ये इंपॉर्टेंट है, कितने आप पैटर्न बनाना चाहते हैं। Divide option should be used in properties and use spacing equal distance between the items and measure options. आप किस तरह से पैटर्न को सेटअप करना चाहते हैं उस हिसाब से आइदर डिवाइड सिलेक्ट कीजिए या फिर मेजर सिलेक्ट कीजिए। और देखिए यहाँ पे अलाइन आइटम भी है जो मैंने अभी बताया। तो यहाँ पे अलाइन आइटम क्या करेगा कि ये जो ऑब्जेक्ट है जिसको हम पैटर्न कर रहे हैं उसको हमें क्या करना है, जैसे जैसे कर्व बदल रहा है, कर्वेचर बदल रहा है, डायरेक्शन बदल रहा है, उसके हिसाब से उसकी भी ओरिएंटेशन चेंज होगी। So it allow to rotate the object with respect to the path, right? So align item is equal to the rotated option of polar array. यहाँ पे दूसरे भी ऑप्शंस है, edit source, replace item, okay, reset the array. That means जो पहले बनाया था उसको रीसेट करके वापस जाना है, कंट्रोल सी करके डिफॉल्ट में जाना है, तो ये इसके लिए है, ठीक है। आइए अब एक्सरसाइज को डिस्कस करते हैं। तो पहली एक्सरसाइज जो है वो रिलेटेड है रेक्टेंगल एरे से। तो हम स्क्वायर बनाएंगे टेन बाय टेन का। फिर क्या करेंगे कि रेक्टेंगल एरे में तीन कॉलम बनाएंगे, ठीक है, और यहाँ पे तीन रो देंगे। अब ध्यान से देखिए कि दो कॉलम, दो आइटम के बीच का डिस्टेंस कितना है, या फिर बोले कि दो कॉलम के बीच का डिस्टेंस कितना है, फिफ्टीन है, तो टोटल कितना होगा, बट ऑब्वियस थर्टी होगा, क्योंकि अपने पास तीन कॉलम है। उसी तरह दो रो के बीच का डिस्टेंस कितना है, फिफ्टीन है, और ओवरऑल कितना है, थर्टी, ठीक है। तो इस तरह से हम इसको बनाएंगे। उसके बाद क्या करेंगे कि will edit the source object. Square को एडिट करके हम क्या बनाएंगे, सर्कल में कन्वर्ट करेंगे। तो this will be our output. So this way we are able to understand, practice how to use the edit source object. There we are going to use circle of radius five and update the array. And in last we are going to change the column four. अपने पास कितनी है, तीन है, लेकिन इस पार्ट में लास्ट में हम क्या करेंगे, चार करने वाले हैं। सो कॉलम में जो वैल्यूज होगी वो कितनी होगी, फोर होगी, और रोज की वैल्यू है कितनी रहेगी, तीन, और उसके बीच में स्पेसिंग जो हम रखेंगे टेन, और ये आउटपुट हम एक्सपेक्ट करेंगे। दूसरी जो एक्सरसाइज है जिसमें हम पोलर एरे करेंगे, तो अपने पास दो सर्कल्स हैं, एक टेन है और एक फाइव, और एक बड़ा वाला फिफ्टी का है। तो इस छोटे सर्कल को हमें क्या करना है, एरे करना है। तो कितना करना है, यहाँ पे दिया गया है कि भाई थ्री सिक्सटी डिग्री में एट आइटम डालनी है, तो हमने ये, ये करना है, ठीक है। दूसरा ऑप्शन क्या है कि एडिट करके वही फील एंगल चेंज करके वन एटी डिग्री करना है। तो फील एंगल कितना होगा, वन एटी डिग्री। और लास्ट में हम क्या करेंगे कि एक छोटी सी लाइन ड्रॉ करेंगे जिसकी यूनिट कितनी है, फाइव है, और इसको हम क्या करेंगे, रिप्लेस करेंगे इस यहाँ पे, यहाँ पे और यहाँ पे। सो ये आउटपुट हम निकालेंगे। और थर्ड एक्सरसाइज में हम पाथ एरे को इस्तेमाल करेंगे, जहाँ पे इस पाथ पर ये छोटे से सर्कल और लाइन को हम क्या करेंगे, एरे करेंगे। यहाँ पे फर्स्ट ये वाला आंसर हम निकालेंगे, जहाँ पे क्या है कि we are going to simply Put it on polar array having 10 items at equal distance. ठीक है, उसको एडिट करेंगे। फिर क्या करेंगे कि भाई change the measure options with the spacing between item is 10। तो फिर क्या होगा कि भाई 10 10 करके यहाँ से शुरू करेगा, 10 10 10 करके जाएगा और लास्ट में जो भी 10 डिस्टेंस होगा छोड़ देगा, यहाँ पे मतलब बाकी रह जाएगा। ठीक है, तो मेजर डिस्टेंस इस्तेमाल करेंगे और डिवाइड इस्तेमाल भी करेंगे। And lastly will turn off the align item है। ठीक है, तो जैसे यहाँ पे क्या हो रहा है कि भी ऑब्जेक्ट ओरिएंट हो रहा है, जैसे कर्व चेंज हो रहा है तो उसका ओरिएंटेशन भी चेंज हो रहा है, लेकिन उसको हम थर्ड ऑप्शंस में टर्न ऑफ करेंगे और देखेंगे कि क्या निकलता है। तो इस तरह से हमें आंसर मिलने वाला है। ठीक है, तो ड्राइंग फाइल्स में आप जाके Module-3 में Modifying Tools में पार्ट 4 में जाइए और इस फोल्डर में जाके एरे वाली जो फाइल है उसको आप ओपन कर लीजिए। यहाँ पे देखिए मैंने स्क्वायर पहले से बनाया हुआ, अगर आप चाहते हैं तो आप बना भी सकते हैं। तो Array command होम टैब में ड्रॉ पैनल में यहाँ पे आपको मिलेगा। ठीक है, तो जैसे ही ड्रॉप डाउन एरो को दबाएंगे तो 3 सेपरेट ऑप्शंस अवेलेबल हैं। अगर यहाँ से आप चाहे तो रेक्टेंगल एरे सीधा ले सकते हैं। ठीक है, जैसे क्लिक करके मैं दूसरे कीबोर्ड शॉर्टकट से इस्तेमाल करता हूँ, A R array, hit the enter. Now let me select the object, right click. जैसे ही राइट क्लिक करेंगे सिलेक्शन खत्म हो जाएगा। आपको पूछेगा कि कौन सा एरे आप बनाना चाहते हैं, तो मैं यहाँ पे रेक्टेंगल पर क्लिक कर दूंगा जो हमारा अभी डिफ़ॉल्ट है। ठीक है, जैसे ही मैंने क्लिक कर दिया तो बाय डिफ़ॉल्ट उसने कुछ ऑप्शंस दिए हैं। हमें कितनी बनानी है, 3 कॉलम बनाने, तो यहाँ पे जाके मैं 3 सिलेक्ट कर दूंगा। ठीक है, तो देखिए प्रीव्यू अपडेट हो गया है। और दोनों के बीच में कितना डिस्टेंस रखना है, 15, जो अभी मैंने एंटर कर दिया है। ठीक है, तो इस तरह से आप एरे बना सकते हैं। यहाँ पे ध्यान के देखिए कि अगर आप कुछ चेंज करना चाहते हैं तो इस बटन को भी देखिए, मैं यहाँ पे जा रहा हूँ तो वो क्या बता रहा है अभी कि कॉलम 3, मैं अगर क्लिक करूँगा और इसको ड्रैग करूँगा तो कॉलम बढ़ती जाएंगी, नंबर ऑफ कॉलम बढ़ती जाएगी। दैट मीन्स एरे अपडेट होता रहेगा। ठीक है, मैं वापस आ जाता हूँ, यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ। उसी तरह अगर मैं इसको क्लिक करूँगा तो देखिए दोनों के कॉलम के दोनों के बीच का डिस्टेंस क्या हो रहा है, चेंज हो रहा है। मैं वापस आ जाता हूँ। ठीक है, सो इस तरह से ग्रिप्स का इस्तेमाल करके आप नंबर ऑफ रोज, उनके बीच का डिस्टेंस, या फिर नंबर ऑफ कॉलम्स उनके बीच का डिस्टेंस, या फिर रो का ओवरऑल डिस्टेंस भी आप कंट्रोल कर सकते हैं। ठीक है, so hit the enter to complete the exercise.
अब देखिए क्या करना है कि हमें इस एरे को एडिट करके सर्कल में कन्वर्ट करना है। तो इसको क्लिक कीजिए। जैसे आप क्लिक करेंगे तो टॉप पे देखिए एरे ऑप्शंस अवेलेबल है। उसमें भी क्या ऑप्शंस आ रहा है, एडिट सोर्स, जो पहले क्रिएशन के समय नहीं आ रहा था, तो उसको क्लिक कर दीजिए और सिलेक्ट कीजिए ये ऑप्शन को, select an item in array. ये सारी की सारी एक ही आइटम है, ठीक है, तो इसको क्लिक कर दीजिए। पूछ रहा है कि do you want to edit the source, आप क्लिक कर दीजिए ओके। ठीक है, मैं थोड़ा जूम कर लूँगा यहाँ पे और मैं सर्कल कमांड बनाऊंगा, सी स्पेस। अब मुझे क्या करना है, सर्कल बनाना है, तो shift right click mid between two point, तो ये एक पॉइंट और ये दो पॉइंट। अब क्या करूँगा, मुझे यहाँ तक रेडियस देनी है या फिर हमारे एग्जाम्पल में दी गई है फाइव, तो मैं फाइव एंटर कर दूंगा, ठीक है, और मैं इस स्क्वायर को डिलीट कर दूंगा। अब यहाँ जाके मैं क्या करूँगा, सेव कर दूंगा, ठीक है। तो देखिए, तो जैसे मैंने सेव करी तो पूरा एरे अपडेट हो गया, तो स्क्वायर की जगह सर्कल आ गया, ठीक है। अब क्या करना है कि जैसे भी मैंने PPT में बताया कि हमें कॉलम क्या करनी है, चार करनी है, ठीक है। तो मैंने क्या कर दी, चार कॉलम यहाँ पे ड्रैग करके कर दी। अगर आप चाहें तो यहाँ एरे एडिट बॉक्स में भी कर सकते हैं। फिर क्या करना है कि मुझे डिस्टेंस जो है दोनों के बीच का, मुझे वो क्या करना है, टेन करना है। तो यहाँ पे क्लिक करके मैं क्या करूँगा, बॉक्स में एंटर करूँगा टेन, ठीक है। उसी तरह रो का जो डिस्टेंस है उसको भी मैं क्या करूँगा, टेन कर दूंगा। सो इस तरह से हमारा जो पार्ट सी सॉल्यूशन है मिल जाएगा। तो हमने क्या किया पार्ट थ्री में कि रो और कॉलम के बीच का डिस्टेंस हमने चेंज किया और उसके साथ हमने कॉलम की जो नंबर थी तीन की जगह हमने क्या करी, चार करी है। सो इस तरह से आप क्या कर सकते हैं, एरे ऑप्शन इस्तेमाल करके रेक्टेंगल पैटर्न बना सकते हैं। आइए अब कोशिश करते हैं कि पोलर एरे को कैसे करें, ठीक है। अब यहाँ पे चले जाइए, आप चाहे तो सीधा पोलर एरे ले सकते हैं। मैं कीबोर्ड शॉर्ट इस्तेमाल करूंगा, ए आर फॉर एरे। अब मुझे क्या करना है, पूछ रहा है कि सिलेक्ट द ऑब्जेक्ट, तो मैं ये सिलेक्ट करूंगा, देन राइट क्लिक। अब यहाँ से मैं पोलर ऑप्शन कर लूंगा, अब चाहे तो वहां से सीधा ले सकते हैं ऊपर से। मैं क्या करूंगा, यहाँ पे मैं सेंटर को सिलेक्ट करूंगा एज अ रोटेटिंग पॉइंट। अब देखिए कितने हमें करने हैं, 360 डिग्री में तीन, पाँच और आठ करने हैं। तो टोटल नंबर ऑफ आइटम कितने होंगे हमारे, आठ। तो आइटम में जाके आप चेंज कर दीजिए यहाँ पे।
अपना फिल एंगल कितना है, 360 डिग्री, तो बाय डिफॉल्ट वो वही होता है। और क्लिक कर दीजिए क्लोज एरे। तो हमें पहला सॉल्यूशन पार्ट ए मिल गया। अब आइए एरे को एडिट करते हैं। तो जाके उसको टच कीजिए और सिलेक्ट कीजिए। अब हमें क्या करना है, फील एंगल जो है 360 नहीं रखना है, वहीं पे क्या करना है 180। तो एंटर कीजिए। तो देखिए क्या हो गया कि भाई जितने भी सर्कल हमने 360 डिग्री, 360 डिग्री में अरेंज किए थे वो 180 डिग्री में क्या हुए, अरेंज हो गए। यानी कि हमारा फिलिंग एंगल जो है, पैटर्न एंगल जो है वो 180 डिग्री है। सो इस तरह से पार्ट भी हम अचीव कर सकते हैं। ठीक है, आइए उसको क्लोज कर देते हैं। अगेन अब क्या करना है हमें, सिलेक्ट करके यहाँ पे आइटम कितनी है, 6 है, तो मैं क्या करूँगा 8 की जगह 6 कर दूंगा, तो हो गई। तो पार्ट सी का टॉप वाला पॉइंट हमें मिल गया। ठीक है, अब आइए इसको क्लोज कर देते हैं। अब मैं लाइन ड्रॉ करूंगा जिसका डिस्टेंस कितना होगा 5। ठीक है, अब मैं इस लाइन को इस्तेमाल करते हुए पहले सर्कल को, तीसरे को और ये पांचवें सर्कल को मैं रिप्लेस करूंगा। ठीक है, तो यहाँ पे मैं क्लिक करूंगा, यहाँ पे ऑप्शंस है रिप्लेस आइटम। ठीक है, उसके पहले मैं आपको दिखाता हूँ कि भाई डायरेक्शन का क्या मतलब है। अगर देखिए मैं क्लिक करूंगा तो उसका जो फिलिंग एंगल की जो डायरेक्शन है वो क्लॉकवाइज होगी। अब मैं फिर से करूंगा तो एंटी क्लॉकवाइज हो जाएगी। ठीक है, तो आइए मैं ये ऑप्शन इस्तेमाल करता हूँ रिप्लेस आइटम। पूछ रहा है कि select the object you want to replace, तो मैं थोड़ा जूम कर लेता हूँ। ठीक है, तो ये हमें क्या करना है, सिलेक्ट करना है, देन राइट क्लिक। पूछ रहा है कि इस ऑब्जेक्ट का बेस पॉइंट सिलेक्ट करिए, तो मैं मिड पॉइंट सिलेक्ट करूंगा। ठीक है, अब पूछ रहे हैं कि select an item in array you want to replace, तो मैं पहले इसको क्लिक करूंगा, तो देखिए रिप्लेस हो गया है। मैं तीसरे को रिप्लेस करूंगा, ठीक है, और फिफ्थ नंबर को। इस स्टेप्स को आप ध्यान से सुनिएगा, अगर चाहे तो रिपीट भी कीजिएगा। ठीक है, एंटर करके उसको खत्म करता हूँ। ठीक है, सो इस तरह से आप क्या कर सकते हैं, एरे में आइटम को रिप्लेस कर सकते हैं। तो देखिए पार्ट सी का दूसरा ऑप्शन भी हमें मिल गया। तो आइए अब हम पाथ एरे को सीखते हैं। तो यहाँ पे जाके मैं सिलेक्ट कर दूंगा। इस बार मैं सर्कल और लाइन दोनों को सिलेक्ट करूंगा। Right click to complete the selection. अब AutoCAD पूछ रहा है कमांड लाइन में सिलेक्ट द पाथ, तो मैं इसको सिलेक्ट करूंगा। और ये जितने सारे आइटम्स अभी बाय डिफॉल्ट कितने आ रही है, 12 आ रही है, लेकिन यहाँ प्रॉब्लम क्या है, मुझे एडिट करने नहीं दे रहा है। रीज़न क्या है कि यहाँ पे मेरा मेजर कमांड और सॉरी ऑप्शन एक्टिव है, मुझे जाना है डिवाइड में। जैसे ही जाऊंगा तब जाके ये नंबर ऑफ आइटम्स एक्टिव होएगा। ठीक है, तो मैं जाके यहाँ पे एंटर कर दे रहा हूँ 10। तो ध्यान से देखिए कि 10 एंटर करने पर मुझे पार्ट ए जैसा सॉल्यूशन मिल रहा है। ठीक है, मैं एंटर करके तो एग्जिट कर देता हूँ। अब आइए उसको क्या करता हूँ, इस एरो को एडिट करता हूँ। एडिट करते हुए मैं डिवाइड की जगह में क्या करूँगा, मेजर ऑप्शन ले लूँगा, ठीक है। अब दोनों के बीच का जो डिस्टेंस होगा, स्टार्टिंग डिस्टेंस में टेन रखूँगा, तो देखिए थोड़ा चेंज होगा। ऑब्जर्व कीजिए आउटपुट में, तो देखिए क्या आउटपुट निकला। यहाँ से पहला उसने पैटर्न शुरू किया, फिर दस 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 छोड़ के छोड़ के वो क्या कर रहा है, पैटर्न कर रहा है, और लास्ट में जो बची उसने छोड़ दी, राइट। तो यही हमें क्या करना है, ऑब्जर्व करना है। तो ये दोनों के बीच में डिफरेंस यही है, लेकिन यहाँ पे कोई ऑप्शंस नहीं रहता है, यहाँ पे कोई लेंथ बाकी नहीं है, लेकिन यहाँ पे बाकी है क्योंकि ये मेजर कमांड से बनाई है और ये पैटर्न जो हमने डिवाइड ऑप्शन इस्तेमाल किया है। आइए अब कोशिश करते हैं कि अलाइन आइटम जो ऑप्शन एक्टिव है उसको टर्न ऑफ करते हैं, तो क्या होगा। तो देखिए कि जैसा ओरिजिनल था उसी दिशा में बाकी के पैटर्न के ऑब्जेक्ट बनते हैं। सो जनरली आपको सोचना है कि अलाइन आइटम ऑन रखना है कि ऑफ रखना है, ठीक है। सो इस तरह से आप क्या कर सकते हैं, पाथ एरे को इस्तेमाल कर सकते हैं। आइए अब Offset command को सीखते हैं। देखिए offset command is commonly used for creating copy of an one object that is parallel to the original one और अनदर वन। यहाँ पे देखिए अपनी ये एक लाइन है, उसके पैरेलल हमने दूसरी लाइन को बनाया है, यानी कि कॉपी को बनाया। लेकिन इस समय कॉपी कमांड हमने इस्तेमाल नहीं किया, हमने Offset किया, मतलब ओरिजिनल जो भी लाइन होगी उसके पैरेलल एट परपेंडिकुलर डिस्टेंस जो भी हम डिफाइन करेंगे वहां पे जाके कॉपी बनेगी। यहाँ पे देखिए स्प्लाइन देखिए, तो ये बाहर वाला ओरिजिनल स्प्लाइन है और उसका हमने क्या किया, Offset बनाया है। अगर आर्क रहेगा तो छोटा आर्क है, बड़ा आर्क है और उसका Offset करेंगे तो इनसाइड करेंगे तो छोटा बनेगा, अगर बाहर हम Offset करेंगे तो आर्क थोड़ा बड़ा बनेगा। उसी तरह देखिए पोली लाइन को हम करेंगे तो एडवांटेज यहाँ पे मिलता है कि पोली लाइन जो है अपनी क्या है, कंटिन्यूअस है, सारे सेगमेंट कनेक्टेड होते हैं, राइट। तो एक साथ में सारे सेगमेंट हम Offset कर सकते हैं। अगर ये सिंपली लाइन कमांड से बना होगा तो हमें एक एक लाइन को सिलेक्ट करता करना पड़ेगा and it is clearly a waste of time. That's why it is recommended that you use the polyline options. Circle को भी आप Offset कर सकते हैं। सो, कैसे करेंगे, क्या ऑप्शंस होते हैं? So by default distance option is available, जहां पे हमें क्या करना पड़ा, डिस्टेंस देना होता है, पाँच, टेन जो भी है, जो भी चाहिए, right. So it prompts you to enter specific distance between original object and the newly offset object. एक दूसरा ऑब्जेक्ट ऑप्शन भी होता है थ्रू ऑप्शंस। जब हमें डिस्टेंस नहीं मालूम है, मान लीजिए कि भी एक लाइन मेरी लाइन है और मुझे एक यहाँ पे एक पॉइंट दिया गया, मुझे दोनों के बीच का डिस्टेंस नहीं मालूम, लेकिन मुझे Offset करना इस लाइन को जो इस पॉइंट में से पास होता हो, उसी समय हमें थ्रू ऑप्शन इस्तेमाल करना है। So when you do not know what exactly distance you want to offset, at that time use this through options. So click करके इस पॉइंट को क्लिक कर दीजिए, मतलब indirectly you have specified the this given distance, right.
So object to be offset pass through their specific points और distance. Clear? So changing the erase setting to yes causes the selected source object to be erased automatically when offset is created. This is somewhat like a options available in mirror. आप पूछेंगे भाई ये कॉपी बनानी है या फिर डिलीट रख, ओरिजिनल को डिलीट करना है। अगर आप यस करेंगे तो डिलीट हो जाएगी, नो करेंगे तो ओरिजिनल रहेगी और मिरर होगा। यहाँ पे भी इरेज ऑप्शंस में यही है, अगर आपको उसको डिलीट करके दूसरी Offset कॉपी बनानी तो कर सकते हैं, अगर नो करेंगे तो ओरिजिनल भी रहेगी और दूसरी भी बनेगी। तो पहला वाला यहाँ पे देखिए कि Offset डिस्टेंस दिया गया है। दूसरा क्या ऑप्शन है, थ्रू ऑप्शन है Offset में, जहाँ पे हम क्या कर रहे हैं कि भाई ओरिजिनल को, ओरिजिनल को हम क्या करेंगे, Offset करेंगे, तो ये अपनी ओरिजिनल लाइन है उसको Offset करना है, तो हमारा ये रेफरेंस पॉइंट बनता है। सो उस समय हमें क्या करना है, थ्रू ऑप्शंस इस्तेमाल करना है। तो आइए एक्सरसाइज करते हैं। तो पहले एक्सरसाइज में इसको हम क्या करेंगे, Offset करना है आउटसाइड बाय फाइव यूनिट्स, ठीक है। दूसरी एक्सरसाइज जो है जिसमें हम क्या करने वाले हैं कि हमें ये ड्राइंग दिया गया है, ठीक है, वहाँ पे टॉप व्यू में सर स्क्वायर प्लेट में टेन मिलीमीटर के डायमीटर का होल है और उसका हम टॉप व्यू बनाना चाहते हैं। तो अपने पास ये क्या है, देखिए तो सिंपल लॉजिक है कि भाई हिडन लाइन है, दूसरी हिडन लाइन भी हमें बनानी है। तो सर्कल के इस क्वाड्रेंट पॉइंट का हम इस्तेमाल करेंगे। अगर इस तरह से देखें तो भाई डायमीटर तो हमें मालूम है, तो हम सीधा कॉपी करके इस लाइन को 10 मिलीमीटर कर सकते हैं, लेकिन नहीं, हमें प्रैक्टिस करना है Offset command और उसमें भी क्या करना है, थ्रू ऑप्शन को इस्तेमाल करना है। That means we want to track this point to make the offset copy. So this will be our output. Clear? और थर्ड में हम क्या करेंगे कि भाई ये जो लाइन है अपनी 25 मिलीमीटर वाली, उसकी हम क्या करेंगे, Offset करेंगे। Offset command में मल्टीपल ऑप्शन भी होता है, that will keep continue by placing the multiple offsetted copy, right. तो वही इसका एडवांटेज है। तो बार बार आपको Offset command लेना नहीं पड़ेगा, आप चाहे तो इसको इस्तेमाल करके मल्टीपल कॉपी आप बना सकते हैं। तो आइए चलते हैं AutoCAD में और प्रैक्टिस करते हैं। दिए गए Modifying Tools के फोल्डर में जाके आप ये Offset ड्राइंग वाली फाइल ओपन कर लीजिए। So draw following and offset the object outside by five units. अगर आप चाहे तो अपने हिसाब से ड्रॉ भी कर सकते हैं, राइट। सो उसका कीबोर्ड शॉर्टकट है ओ फॉर Offset. क्लियर। दूसरा वो कहाँ से मिलेगा, तो होम टैब में मॉडिफाइंग पैनल में यहाँ पे Offset command होता है, तो आप क्लिक कर दीजिए। ठीक है, पूछ रहा है कि स्पेसिफाई दी Offset डिस्टेंस और थ्रू। कमांड प्रॉम्प्ट में भी आप देखिए कि और करके लेफ्ट वाला जो ऑप्शन होता है डिफॉल्ट होता है, या फिर राइट साइड वाला होता है, उसको सिलेक्ट करने के लिए राइट क्लिक करके सिलेक्ट करना पड़ता है। तो मैं क्या करूंगा, मैं थ्रू ऑप्शन नहीं लूंगा, मैं स्पेसिफाई डिस्टेंस करूंगा, ठीक है। कितना है अपना, पाँच यूनिट। अब मैं जाके क्या करूंगा, इसको सिलेक्ट करूंगा और आउटसाइड क्लिक कर दूंगा। देखिए मैं Offset को इस तरह से भी कर सकता हूं, बाहर की तरफ और अंदर की तरफ भी कर सकता हूं। अगर अंदर बहुत कम डिस्टेंस एरिया है तो Offset प्रॉपरली नहीं होगा, ठीक है। बाहर कर सकता हूं लेकिन अंदर बहुत छोटी जगह नहीं हो पा रहा है तो AutoCAD एरर देगा। तो आपको ये ध्यान रखना है कि Offset डिस्टेंस इस तरह से हो कि वो कर पाए, राइट। सो यहाँ पे आप क्लिक कर दीजिए। तो बहुत सिंपल सी एक्सरसाइज है। आइए इस एक्सरसाइज को करते हैं, ठीक है। अब मैं क्या करना चाहता हूँ, ये जो लाल लाइन है उसको मुझे Offset करना है, ठीक। अब मैं Offset command लूंगा, O space, right click through option लूंगा। पूछ रहा है कि सिलेक्ट ऑब्जेक्ट, तो मैं सिलेक्ट कर दिया। अब पूछ रहा है कितना डिस्टेंस है, मुझे मालूम नहीं है। देखिए एक्सरसाइज में तो हम कैलकुलेट कर सकते हैं, दस मिलीमीटर का डायमीटर है तो डिस्टेंस हुआ दस, लेकिन मान के चलता हूँ हमें नहीं मालूम है, तो फिर क्या करेंगे, तो मैं shift right click quadrant point लूंगा, ठीक है। तो यहाँ से, यहाँ से इस क्वाड्रेंट पॉइंट को सिलेक्ट करते हुए मैं क्लिक कर दूंगा। That means offset options allow to put a copy through offset options, ठीक है, Offset command. तो यहाँ से मैं क्लिक करूंगा तो वो हो जाएगी। देखिए यहाँ पे मैंने डिस्टेंस नहीं दिया है, लेकिन मैंने क्या किया, रेफरेंस पॉइंट दिया तो वो हो गया, ठीक है। तो जब भी आपके पास Offset command में डिस्टेंस मालूम ना हो लेकिन कोई रेफरेंस पॉइंट मालूम हो तो उस पॉइंट को इस्तेमाल करते हुए आप ऑफसेटेड कॉपी बना सकते हैं। आइए अब इस एक्सरसाइज को करते हैं। Again select the offset, right. अब क्या करना है कि डिस्टेंस हमें क्या करना है, टेन लेना है, ठीक है। तो टेन। अब मैं क्या करूंगा, सिलेक्ट द ऑब्जेक्ट. अब इस बार मैं राइट क्लिक करके मल्टीपल लूंगा। अब जाके मैं क्या करूंगा, click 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 and click, ठीक है, और जाके एंटर। तो मल्टीपल ऑप्शन से मैं एक लाइन की ऑफसेटेड कॉपी मल्टीपल टाइम कर सकता हूं। मैंने इस, इस तरफ माउस रखा था और वहां ने क्लिक करता गया, तो जितनी बार क्लिक करूंगा उतनी कॉपी बनती जाएगी, एक बार, दो बार, तीन, चार और पाँच। अगर मैं लेफ्ट साइड रहता और वहां पे क्लिक करता जाता तो लेफ्ट साइड मेरी Offset कॉपी बनती। तो इस तरह से आप क्या कर सकते हैं, Offset command को इस्तेमाल कर सकते हैं। आइए अब हम Scale command को सीखते हैं। Now scale command is used to increase or decrease the size of object in a drawing. Simple सी बात है। यहाँ पे देखिए कि अपने पास ओरिजिनली ये, ये इमेज है, ठीक है। मैंने उसको साइज में चेंज करा है by giving the scale factor. तो Scale फैक्टर यहाँ पे 1.5, इसका क्या मतलब है कि ओरिजिनल जो वन वैल्यू है हमने उसको 1.5 करी, यानी कि पॉइंट के बाद जो भी वैल्यू होगी वो 50%, अगर मैं 1.2 लूँगा तो 20%, अगर मैं 0.80 करता हूँ इसका क्या मतलब है, ओरिजिनल लाइन जो है 0.80% हो गई, मतलब 20% रिड्यूस हो गई, ठीक है। सो Scale फैक्टर को आपको एंटर करना पड़ेगा, उसके हिसाब से बेस पॉइंट लेने के बाद आपकी ओरिजिनल साइज जो है वो चेंज हो जाएगी। आप चाहे तो कम Scale फैक्टर भी दे सकते हैं छोटा करने के लिए, अगर बड़ा करना है, इंक्रीज करना है तो ज़्यादा देना पड़ेगा Scale फैक्टर को। So user have to specify base point and then the scale. You can also pick a point to define scaling. आप माउस से भी मूव करके हुए आप डिफाइन कर सकते हैं, भाई इतना मुझे बड़ा रखना है, ज़रूरी नहीं है कि Scale वैल्यू एंटर ही करनी है। अब Scale में कॉपी ऑप्शन भी अलाउ होता है, that will keep original object as it is and will create scaled copy. तो यहाँ पे समझिए कि मैं क्या कहना चाहता हूँ कि ये रहेगी और दूसरी Scale कॉपी बनेगी अगर आपने कॉपी ऑप्शन इस्तेमाल किया है तो। यहाँ पे रेफरेंस ऑप्शन भी होता है, अगर जब आपको स्केलिंग नहीं मालूम है, 20% इंक्रीज करना है, 50% करना है, तब जाके रेफरेंस ऑप्शन से आप क्या सक-, कर सकते हैं, किसी भी ऑब्जेक्ट लाइन को डिफाइन करिए कि भाई ये मेरी ये है, उसकी फाइनल लेंथ मुझे ये करनी है। So you are referring this object length and based on that we are changing it the overall size of an object. So reference object is used to scale when exact scale is not known. ठीक है। So scale command can be used to change the size of metric drawing size to inch और vice versa. इसका क्या मतलब है कि मेरे पास मानिए कि फुटबॉल है जिसका डायमीटर 9 इंच, मुझे लेके जाना है मिलीमीटर में, तो मुझे कन्वर्ट करना पड़ेगा। सो एक इंच होता है 25.4 मिलीमीटर के हिसाब से, तो मुझे इस ड्राइंग ज्योमेट्री को मिलीमीटर में Scale करते हुए Scale फैक्टर में 25.4 करना पड़ेगा, ठीक है। तो तब जाके वो क्या हो गया कि भाई इंच वाला ड्राइंग मिलीमीटर में कन्वर्ट हो गया, हो गया। सो इस तरह से Scale का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अब पहली जो एक्सरसाइज है इसमें इस ज्योमेट्री को क्या करना है कि Scale डाउन करना है, कम करना है 50%। ये अभी जो हो रही है उसको हम क्या करेंगे, कम करेंगे, छोटी करेंगे, ठीक है। दूसरी एक्सरसाइज में हम क्या करेंगे कि 100% इंक्रीज करना है। ये जो 25 है तो Scale करके जो हम कॉपी ऑप्शन भी इस्तेमाल करेंगे, ये रहेगी ओरिजिनल और दूसरी कॉपी बनेगी, लेकिन उसकी साइज इससे डबल होनी चाहिए। 100% इंक्रीज मीन्स क्या होनी चाहिए, 50, ठीक है। तो Scale फैक्टर में हम क्या करेंगे, 2 एंटर कर सकते हैं, विच इज 100% इंक्रीज, ठीक है।
थर्ड जो एक्सरसाइज अपनी है Scale में, तो यहाँ पे देखिए ये ड्राइंग दिया गया है। अब मुझे Scale फैक्टर नहीं मालूम, so I am going to use reference options. उसमें इस लाइन को मैं रेफरेंस बनाऊंगा और बाद में इस लाइन का जो फाइनल डिस्टेंस होगा और मेजरमेंट होगा वो मैं क्या करूँगा, 12 करूँगा। जैसे ही 12 हुआ तो इनडायरेक्टली आप बोले तो 20% इंक्रीज हुआ, तो बाकी की साइज भी आप देखिए कि 20% इंक्रीज होती हुई देख सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे मुझे Scale फैक्टर नहीं मालूम, लेकिन मैं किसी एक ऑब्जेक्ट लेंथ को रेफरेंस बना रहा हूँ और उसको चेंज कर रहा हूँ और उसके रिस्पेक्ट में बाकी की जो है वो भी बढ़ जाएगी, Scale अप हो जाएगी या Scale डाउन हो जाएगी। तो आइए हम AutoCAD में देखते हैं। Modifying Tools पार्ट 3 के फोल्डर में इस फाइल को आप ओपन कर लें, right click open. Scale command हमें होम टैब में मॉडिफाई पैनल में यहाँ पे मिलेगा। ठीक है, अब जाके उसको क्लिक कर दीजिए या फिर उसका कीबोर्ड शॉर्टकट भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं, एस सी। ओके, अब मैं क्या करूँगा, सारे ऑब्जेक्ट सिलेक्ट कर दूंगा, राइट क्लिक। अब मेरा बेस पॉइंट ये होगा। अब देखिए जैसे ही मैंने बेस पॉइंट को सिलेक्ट किया तो विजुअली आप माउस मूवमेंट से आप देख सकते हैं कि आप कितना बड़ा छोटा करना चाहते हैं। ठीक है, यहाँ पे हमें बोला गया कि 50% करना है, तो मैं क्या एंटर करूँगा, 0.5। सो इस तरह से हमने ओरिजिनल ऑब्जेक्ट था उसकी साइज 50% रिड्यूस कर दी। ठीक है, अब आइए ये फाइल ओपन कर लें, Scale 2 वाली। In this exercise the square is given of 25 millimeter. So draw the square of 25 meter size and create the copy of by scale 100% taking the mid point. ठीक है, तो मैं कीबोर्ड शॉर्ट कर लूंगा एस सी Scale. ठीक है, अब मैं इसको सिलेक्ट कर देता हूँ, एंटर। मुझे बोला गया कि भाई इसका जो मिड पॉइंट है वो हमें क्या करना है, बेस पॉइंट लेना है। तो कैसे करेंगे, शिफ्ट दबाइए, right click and select the mid between two point. अब मैं क्या करूँगा, इसको और इसको लूँगा, तो ये दोनों के पॉइंट का बीच का मेरा क्या हो गया, मिड पॉइंट आ गया। अब क्या करना है, 100% इंक्रीज करना है, तो मैं क्या करूँगा, 2 टाइप करूँगा। ठीक है, एंटर। लेकिन मैंने यहाँ पे गलती कर दी, मैंने कॉपी ऑप्शन इस्तेमाल नहीं किया। तो let's go for control G, again S C for scale, select the object, right click. Now base point के लिए आप चाहे तो एम टू पी टाइप कर सकते हैं, which is indirectly midway between two point. तो यहाँ से आप क्लिक कीजिए, यहाँ से आप क्लिक कीजिए। अब देखिए कमांड प्रॉम्प्ट में ऑप्शंस आ रहा है कॉपी, तो राइट क्लिक कॉपी। ठीक है, अब पूछ रहा है कि स्पेसिफाई Scale फैक्टर, तो मैं 2 एंटर कर दूंगा। तो आप देखिए पहली वाली जो 25 वाली लाइन थी अब वो डबल हो गई, यानी कि 50 हो गई है। ठीक है, तो आइए क्रॉस वेरीफाई करते हैं, ये 50 है और ये 25। That means we have increased the size of a square by 100%, but we by using the copy options.
आइए अब ये लास्ट एक्सरसाइज को करते हैं। एस सी फॉर Scale. अब मैं क्या कर रहा हूँ, पूरे ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट कर दिया, देन राइट क्लिक। अब मैं इस बेस पॉइंट को ले रहा हूँ। अब पूछ रहा है कि Scale फैक्टर को एंटर कीजिए, जो मुझे मालूम नहीं है। तो इस समय मैं क्या करूँगा, राइट क्लिक करके रेफरेंस को सिलेक्ट करूँगा, ठीक है। अब पूछ रहा है कि specify reference length which will be treated as one, ठीक है। भले यहाँ पे दस है, यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, क्लिक करके इसको मैं डिफाइन कर रहा हूँ भाई ये लेंथ मेरी क्या है, वन है। अब इसको मुझे क्या करना है, ट्वेल्थ में जाना है, ट्वेल्थ फाइनल डिस्टेंस होना चाहिए, तो मैं वन टू ट्वेल्व एंटर करूँगा, ठीक है। आइए हम उसको वेरीफाई करते हैं कि हुआ कि नहीं। तो ये देखिए हो गया, ठीक है, ट्वेल्व। फिर इसको वेरीफाई करते हैं भाई इसका क्या चेंज हुआ, वो भी ट्वेल्व हो गया। इसका चेंज हुआ कि भाई वो थर्टी हो गया जो पहले ट्वेंटी फाइव था। सो इस तरह से अगर आपको कोई Scale फैक्टर नहीं मालूम है, किसी भी एक लेंथ को रेफरेंस बनाइए and treat it as a one. AutoCAD क्या करेगा, रेफरेंस ऑप्शन के जरिए उस लेंथ को वन मान के चलेगा। बाद में आप जो भी वैल्यू ऐड करेंगे ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी वन, ट्वेल्व, उसके हिसाब से उसकी लेंथ चेंज करेगा। तो ये ऑप्शन के जरिए आप क्या कर सकते हैं, Scale डाउन और Scale अप कर सकते हैं। आइए अब हम Explode command सीखते हैं। देखिए ये बहुत स्पेसिफिक कमांड है। Explode command on polyline और डायमेंशन और block separates the single object into its individual parts for further editing. अब देखिए यहाँ पे मेरी क्या एक पॉलीलाइन है, ठीक है। अगर मैं जब उसको एक्सप्लोड करूंगा तो ये सेगमेंट, दूसरा, तीसरा और फोर्थ सेगमेंट, चार सेगमेंट बन जाएंगे जो पहले एक ही था। अब इसको क्यों इस्तेमाल करना है? देर आर सिचुएशन जहां पे अगर आपको इस लाइन को एडिट करना है और उसको ही Offset करना है, या फिर इसको Offset करना है और इसको इस तरह से ज्वाइन करना है, अगर ये पॉली लाइन रहेगी तो एक साथ में Offset हो जाएगी। तो इसको आप एक्सप्लोड कर सकते हैं, जिसके जरिए आप इंडिविजुअल पार्ट को एडिट कर पाते हैं। यहाँ पे देखिए अपने पास एक पॉलीगॉन है जिसकी क्या है, सिक्स साइड है, विच इज बेसिकली हेक्सागन। अगर हम उसको एक्सप्लोड करेंगे तो क्या हो जाएगी, सिक्स डिफरेंट लाइन हो जाएगी, ठीक है। यहाँ पे अपने पास का एक ब्लॉक है, तो बहुत सारी लाइन से वो बना हुआ है, पॉली लाइन से बना। अगर उसको हम एक्सप्लोड कर देंगे तो सात डिफरेंट सेगमेंट हो जाएंगे। So exploding object may be necessary in certain cases, but in general it should be avoided. यहाँ पे लिखा है भी आप मत कीजिए, जरूर है तो मत, जरूर है तो कीजिए, लेकिन अननेसेसरी उसको इस्तेमाल मत कीजिए। क्यों? कि नॉट कि selecting and modifying objects become more difficult after breaking down them into individual part.
ठीक है, चलो मैं एरे की बात करता हूँ। मेरे, मैंने क्या किया, स्क्वायर के एरे बनाए हैं वर्टिकली और हॉरिजॉन्टल। अगर मैं इसको एक्सप्लोड कर दूंगा तो ये एसोसिएट नहीं रहेंगे, सारे के सारे इंडिविजुअल जो पैटर्न ऑब्जेक्ट है वो सेपरेट हो गए। अगर इसको चेंज करके मैं एक्सपेक्ट नहीं कर सकता कि सारे चेंज अपडेट हो जाएंगे, क्योंकि मैंने एक्सप्लोड करके उसको डी एसोसिएट कर दिया है। So avoid exploding dimensions and hatching, and in particular because they lose their associative nature or you can say property. So they need, they can no longer be automatically updated as they are modified. तो हैचिंग में हमने देखा था कि एसोसिएटिव होना जरूरी है। अगर ऑब्जेक्ट की बाउंड्री चेंज हो रही है तो पैटर्न को भी अपडेट होना चाहिए, डायमेंशन को भी चेंज करना पड़ेगा। तो डायमेंशन हैचिंग को अवॉइड कीजिए, एक्सप्लोड मत कीजिए, वरना दिक्कत हो जाएगी, वो अपडेट नहीं होंगे। आइए अब एक्सरसाइज करते हैं। देखिए इसको मुझे क्या करना है, ये लाइन, ये लाइन, ठीक है, और ये लाइन। मुझे क्या करना है कि भाई ये जो लाइनें हैं, ये one two three four and five, उसको मुझे मिरर करना है यहाँ इस तरह से। लेकिन दिक्कत यह है कि ये पूरा जो ओरिजिनल ऑब्जेक्ट है पॉली लाइन है, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, तो मेरे पास दो ऑप्शंस है अभी। मैं यहाँ से मैन्युअली इसको ड्रॉ कर सकता हूँ इस तरह से, ठीक है, और दूसरा इसको मैं ट्रिम कर दूंगा तो मुझे ये आंसर मिल जाएगा। लेकिन वो एक ऑल्टरनेटिव है, मैं ऐसा नहीं करना चाहता, मुझे करना है Explode command प्रैक्टिस यहाँ पे। तो इसको, इस ऑब्जेक्ट को मैं एक्सप्लोड कर दूंगा, उसकी वजह से ये लाइन, ये, ये सारी इंडिविजुअल हो जाएगी और उसको मैं क्या कर दूंगा, मिरर कर दूंगा, ठीक है। तो आइए इस एक्सरसाइज को AutoCAD में करते हैं। Modifying Tools पार्ट थ्री के फोल्डर में जाइए और एक्सप्लोड वाली फाइल को ओपन कर दीजिए। देखिए मैं सिलेक्ट करता हूँ तो मालूम पड़ता है कि वो पॉली लाइन है, ठीक है। तो अगर मैं कोशिश करता हूँ कि भाई मिरर करना है तो प्रॉब्लम हो जाएगा, क्योंकि ये सारी एक सिंगल एंटिटीज है, तो मुझे एक्सप्लोड करके ही ये पांच लाइन को मैं कर सकता हूँ। तो Explode command कहाँ पे मिलेगा, तो होम टैब में मॉडिफाइंग पैनल में आपको मिलेगा। तो ये रहा इरेज के नीचे एक्सप्लोड, क्लिक कर दीजिए। तो पूछ रहा है सिलेक्ट द ऑब्जेक्ट, तो मैं ऑब्जेक्ट सिलेक्ट कर दिया हूँ। उसके बाद एंटर कीजिए, जिसकी वजह से सिलेक्शन खत्म हो जाएगा। अब हुआ क्या, जैसे एंटर करूंगा कि सारी लाइनें जो थी, जो पहले एक थी, कनेक्टेड थी, अब वो सेपरेट हो गई है, ठीक है। तो मैं क्या कर सकता हूँ, इस लाइन को मैं क्या करूँगा, पहले डिलीट कर दूंगा और ऊपर वाली जो पांच लाइन है उसको मैं क्या करूँगा, मिरर करूँगा। So M I for mirror, okay. So this way I am going to select this five line, right click. अब मुझे mid point line, mirror line बनानी है, तो यहाँ से मैं क्या करूँगा, ये मिड पॉइंट है, यहाँ से इसको मैं क्लिक कर दूंगा और I want to no, I don't want to delete the top part, okay. So default option will be no for erase source object. तो देखिए इस तरह से आप एक्सरसाइज कर सकते हैं, ठीक है।
आइए, मैंने जो पहले डिस्कस करा था कि अगर आपको Explode command नहीं करना है और दूसरी तरीके से इस सॉल्यूशन करना है तो क्या कर सकते हैं, draw the line like this, okay, up to this location, then move downward, how much it is 10, ठीक है। फिर यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ से यहाँ आएंगे, कितना है डिस्टेंस जो दिया गया है 30, उसके बाद ऊपर जाएंगे 10 और यहाँ पे जाएंगे क्लिक कर देंगे एंड राइट क्लिक। अब ट्रिम मैं करूँगा, ट्रिम, इस लाइन को ट्रिम कर, तो अपनी एक्सरसाइज हो गई। लेकिन ये एक्चुअली नहीं करना है। देखिए मैटर नहीं करता AutoCAD में आप कौन से कमांड को इस्तेमाल करके आंसर लाते हैं, लेकिन समटाइम्स जब आप आगे बढ़ेंगे तब प्रॉब्लम क्रिएट करता है कि भाई ये पार्ट पॉली लाइन है, ये नॉर्मल लाइन्स है, ठीक है। So better option is they should be in a same nature, ये कि पूरी की पूरी क्या होनी चाहिए, पॉली लाइन होनी चाहिए, या फिर उसको एक्सप्लोर करके सिंगल एंटिटी में डाल दीजिए। सो, इस तरह से आप प्रैक्टिस करें और Explode command को स्ट्रेंथन करें।